मिट्टी के बरतन स्वास्थे के लिए ही नहीं बलकि वास्तु के हिसाब से भी फायदे मंद माने गए हैं। सुख सम्रिध्धी और धन के लिए घर में मिट्टी से बनी चीजों को रखना सही माना जाता है। जीवन को सुखमय बनाए रखने के लिए वास्तु का सही होना बहुत जरूरी माना जाता है। वास्तु का सबसे गहरा नाता घर से उसके अंदर रखी वस्तुओं और किचन से होता है। अगर रसोई की जगहे या रसोई का कुछ सामान वास्तु शास्त्र के अनुसार न हो तो धन हाने की संभावना बढ़ जाती है। साथ ही घर में नेगेटिव एनरजी की भी एंट्री हो जाती है जिससे घर का माहौल खराब हो जाता है। ऐसे में घर और रसोई में काम आने वाली मिट्टी से बनी कुछ जरूरी सामान को रखने वास्तु को ठीक रखने में मदद मिलती है। वास्तो शास्त्र के अनुसार मंदिर में पूजा के समय अगर मिट्टी से दिये को जलाया जाए तो इससे दरद्रता खत्म होती है और इसे बेहत शुभ माना जाता है घड़ा लोगों के जीवन में फ्रिज की एंटरी के बाद से घड़े का महत्व और इस्तमाल धीरे धीरे खत्म होता चला गया आज शहरों में घड़े देखने तक को नहीं मिलते वहीं गाओं में भी इसका दीदार कम ही हो पाता है लेकिन घड़े का पानी शुद्ध और सेहत के लिए अच्छा माना जाता है वास्तु शास्त्र के मताबिक अगर आप अपने घर में उत्तर दिशा में मिट्टी का घड़ा रखते हैं तो इससे काफी लाब होता है पूर्तिया वास्तु शास्त्र के मुताबिक अगर आप घर में मिट्टी के बनी कलाकृतियों को रखते हैं तो इसे शुब माना जाता है हाला कि इन्हें रखने के लिए हमेशा उत्तर पूर्व और दक्षिन पश्चन दिशाबाले स्थान का इस्त्रमाल करना चाहिए जिसका सीधा कनेक्शन प्रित्वी तत्व से होता है इससे घर परिवार में सुख और शांती रहती है